एक भीषण बाढ़ आई थी। जून में भारी बारिश के दौरान बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी तेरह जून से, और होते होते ये इतनी ज़्यादा हुई थी कि केदारनाथ मंदिर से पाँच किलोमीटर ऊपर चोराबाड़ी ग्लेशियर के पास एक झील बन गई थी और उस झील के टूटने की वजह से सारा पानी तेज़ी से नीचे आया था। जो आप केदारनाथ धाम देख रहे हैं, सारा पानी यहाँ आया था, जिस वजह से इतनी बड़ी आपदा आई थी। इस आपदा की वजह से केदारनाथ धाम बिल्कुल बर्बाद हो गया था। छः हज़ार से ज़्यादा देखे लोग मारे गए थे, ये सरकार का आंकड़ा था, और हज़ारों लोग लापता हो गए थे। पैंतालीस सौ से ज़्यादा गाँव प्रभावित हुए थे, कुछ गाँव तो बिल्कुल ही गायब हो गए थे। तो जो चोराबारी ग्लेशियर पिघलने की वजह बनी थी, देखिए वो जो प्राकृतिक झील थी उसकी बर्फीली दीवार थी और वो बर्फ़ पिघलने की वजह से ही झील फट गई थी, टूट गई थी, जिसका सारा पानी नीचे आया था। ये देखिए पानी जो था चौदह सौ उनतीस एम थ्री एस की गति से रिलीज़ हुआ था। यानी अगर हम आप लोगों को बताएँ तो आप ये समझ लीजिए कि सिर्फ पाँच मिनट का फ्लैश फ्लड था, जिसका असर ढाई सौ किलोमीटर दूर तक देखा गया था। केदारनाथ हादसे को देखिए ग्यारह साल के करीब बीत चुके हैं। कई जगहों पर नए नए निर्माण हो गए हैं, बहुत से रास्ते बन गए हैं, बहुत सी इमारतें खड़ी हो रही हैं और हो चुकी हैं। लेकिन हादसे के बाद दो तीन दिनों के अंदर जो नज़ारा था वो इतना ज़्यादा भयानक था कि अगर कोई इस चीज़ को याद भी करता है तो कांप जाता है। और जब ये आपदा आई थी और जिस तरह से वो पानी ऊपर से आया था, नीचे बादल फटे थे, तो उसका पानी और झील का पानी जो नीचे आया था, तो उस जगह से जो हिमालय की सुनामी बहकर आई थी वो केदारनाथ, रामबाड़ा, गौरीकुंड, सोनप्रयाग, फाटा होते हुए हरिद्वार तक पहुँच गई थी। समुद्र तल से तकरीबन 8990 फीट ऊपर मौजूद था रामबाड़ा कस्बा, जो केदारनाथ आपदा में देखिए गायब हो गया था। ढाई सौ से ज़्यादा दुकानें, इमारतें थीं, घर थे, वो सब कुछ नष्ट हो गए थे, सब ख़त्म हो गए थे। यहाँ पर देखिए नदी की तलहटी से 16 से पैंसठ फीट की ऊंचाई ऊपर हो गई थी। रामबाड़ा असल में मंदाकिनी नदी के करीब 30 से 35 फीट ऊपर बसा हुआ था। जो मंदाकिनी नदी है उससे 30 से तकरीबन 35 फुट ऊपर बसा हुआ था। ज़्यादा बारिश की वजह से मंदाकिनी नदी का बहाव बढ़ता गया और उसकी चौड़ाई भी बढ़ती गई। नदी का बहाव एक फीट ऊपर तक था। आसपास का दो वर का किलोमीटर का जो रास्ता था, इलाका था, वो सब उसमें गायब हो गया था। 2013 की आपदा ने केदारनाथ घाटी से लेकर केदारनाथ तक का सारा भूगोल बदल दिया था। गौरीकुंड से रुद्रप्रयाग के बीच मनकुटिया, रामपुर खाट, सेमी, भैंसारी, रामपुर, बांसवाड़ा, विजयनगर जैसे कई क्षेत्र हादसों का सबब बने हुए हैं। लेकिन सरकारें प्राकृतिक आपदा कम हो इसके प्रयास कम करने के बजाय इनके लिए योजना बनाने से तो रही, और क्या कर रही है, केदारनाथ पुनर्निर्माण में ही सिमट कर रह गई है।
केदारनाथ पैदल मार्ग पर यहाँ ना तो भूस्खलन जोन का ट्रीटमेंट हो पाया, ना ही पैदल रास्ते का विकल्प ढूंढा गया है आज तक। जबकि रुद्रप्रयाग जिला भूकंप व अन्य प्राकृतिक आपदाओं की दृष्टि से पाँचवें जोन पर है। बद्रीनाथ और केदारनाथ में आने वाले तीर्थयात्रियों की संख्या और उनके दान में देखिए लगातार वृद्धि हो रही है। दोनों धामों में राज्य गठन के बाद से तेईस वर्षों में चौवन किलो सोना दान किया जा चुका है। बद्रीनाथ धाम में करीब 21 किलो सोना और
तकरीबन नौ किलो के करीब के सोने के आभूषण चढ़ाए जा चुके हैं।
बद्रीनाथ धाम का है ये। अब केदारनाथ धाम की सोने की सुनिए। कुछ समय पहले ये खबर आई थी कि केदारनाथ मंदिर से 228 किलो सोना गायब हो गया है। इस मामले को लेकर जांच भी कराई गई और जांच में ये साबित हो गया कि केदारनाथ धाम में सोना चोरी का आरोप गलत है। केदारनाथ मंदिर से कोई सोना चोरी नहीं हुआ। असल में जिसे लोग सोना समझ रहे थे वो सोने का पॉलिश की हुई परतें थीं जो मंदिर में लगाई गई थी, जिसे लगवाने वाले थे लखी परिवार। इस काम में तेईस किलो सोना और एक किलो और समझ लीजिए ऊपर से इतना सोना लगा था, तेईस, साढ़े तेईस किलो के करीब सोना लगा था, जो चौदह करोड़ अड़तीस लाख रुपए की कीमत का था। ये संख्या कम और ज़्यादा भी हो सकती है, हमारे आंकड़े सही नहीं हैं। तो ये केदारनाथ मंदिर के वरिष्ठ पुजारी जो थे संतोष त्रिवेदी, उन्होंने घोटाले के आरोप लगाए थे। इसको लेकर एक विवाद खड़ा हो गया था। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक पुजारी ने कहा था कि मंदिर का सोना पीतल में बदल गया है। उन्होंने श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति और अधिकारियों पर सवा सौ करोड़ रुपए का घोटाला करने का इल्ज़ाम लगाया। दूसरी तरफ समिति ने इन आरोपों को निराधार बताया है। उसने बताया था कि ये मंदिर प्रबंधन को बदनाम करने की साजिश थी। इसमें शामिल लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की बात की गई थी। संतोष त्रिवेदी चारधाम महापंचायत के उपाध्यक्ष, उन्होंने एक वीडियो जारी करके ये जानकारी दी थी। तो लेकिन कहा जाता है कि ये सोना मुंबई के एक व्यापारी ने दान में दिया था और उन्होंने सोने की पॉलिश करे हुए जो शीट लगवाई थी वो दान में दिए थी। लेकिन जहाँ तक मैंने अब तक पढ़ा है और समझा है इस बारे में, तो ये सब गलत था, उन्हें गलतफहमी हुई थी इस बात की। और आप ये भी देखिए, जिस लखी परिवार ने वहाँ केदारनाथ धाम में सोना लगवाया था, क्या वो इतना ही दान करके किसी स्कूल या किसी गांव को या किसी हॉस्पिटल को लेकर उसको नहीं सही कर सकते थे? उन्होंने सोना ही क्यों लगवाया? क्योंकि भगवान से डायरेक्ट कनेक्शन हर कोई करना चाहता है और उसके लिए चाहता कि किसी तरीके से ना हमें दान पुण्य से इतना पुण्य मिल जाए, इतना ज़्यादा पुण्य कमा लें हम कि हमारे सारे पाप ख़त्म हो जाएं। उन्होंने सीधे मंदिर में दान कर दिया। देखिए, मंदिर में किसी भी तरह का दान कीजिए, कोई मनाही नहीं है, लेकिन आप अपनी भावनाओं को तो कंट्रोल कीजिए। अगर आपको दान ही करना है तो ऐसे कामों में कीजिए ना, उस मंदिर के आसपास रोड सही करवाने में, धर्मशालाएँ बनवाने में, इसमें भी पैसा लगा सकते थे, लेकिन नहीं। तो चलिए ये तो अलग बात है, इस बात को हम छोड़ देते हैं और बात करते हैं रास्ते की और उस आपदा की और अब तक की जो कार्रवाई सरकार ने की है या हुई है और हम लोग यात्रा कर रहे हैं तो उसके बारे में बात करते हैं।
उत्तराखंड चार धाम की यात्रा पर आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। आने वाले समय में ये संख्या एक बड़ी समस्या पैदा कर सकती है, खासकर केदारनाथ धाम में बढ़ रही श्रद्धालुओं की भीड़ को नियंत्रित करने को लेकर, क्योंकि यहाँ पर सीमित साधन हैं। यहाँ पे अभी तक इन्होंने उसके लिए कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं किया है या कोई भी ऐसे रास्ते और वो नहीं बनाए गए हैं जिसकी वजह से ये भीड़ का नियंत्रण हो। रास्ते वही पुराने हैं। 2023 में करीब छप्पन लाख यात्री देखिए इन धामों में केदारनाथ धाम और बद्रीनाथ धाम में दर्शन करने के लिए पहुँचे थे और जिसमें अकेले केदारनाथ धाम में सबसे अधिक देखिए उन्नीस लाख इकसठ हज़ार दो सौ सतहत्तर श्रद्धालु दर्शन करने गए थे। और इस साल आप लोग देख ही रहे होंगे जिस तरह से श्रद्धालुओं का उत्साह दिखाई दे रहा है, तो ये संख्या मुझे लगता है पता नहीं कितने लाख पर जाकर ठहरेगी। अकेले केदारनाथ धाम में आने वाले श्रद्धालुओं का आंकड़ा बाईस चौबीस लाख या पच्चीस लाख तक जाने की उम्मीद है इन लोगों को। पूरी केदारनाथ घाटी जो है उसको लूज मटेरियल से बना हुआ बताया जाता है, यानी कि यहाँ पर पहाड़ धसकने की और बादल फटके तबाही मचने की ज़्यादा उम्मीदें हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि पूरी केदार घाटी काफ़ी संवेदनशील है। इस सीज़न केदारनाथ घाटी में कम से बहुत ही कम बर्फ़बारी हुई है, जिसके चलते अब तक कोई भी एवलांच की घटना सामने नहीं आई है। लेकिन 15 जून के बाद बरसात का मौसम शुरू हो गया था। इस दौरान केदारनाथ घाटी और अधिक ज़्यादा संवेदनशील हो गई है, जिसके चलते लैंडस्लाइड का होना और सड़कों के टूटने की घटनाएँ काफ़ी हो रही हैं। और इसकी वजह से देखिए ये श्रद्धा से जुड़ी हुई है, ऐसे में लोग इस, इस यात्रा को रोक रोक नहीं पाएँगे, वैज्ञानिक या सरकार रोक नहीं पा रही है।
और गौरी कुंड से लेकर केदारनाथ धाम तक की यात्रा 19 किलोमीटर के तकरीबन है, जो जाकर वो 20 और 24 के लगभग पड़ती है। ये मार्ग तीन से चार मीटर चौड़ा किया गया बाद में, और वहाँ से केदारनाथ यात्रियों के जाने की सुविधा के लिए आपको खच्चर, डोली ये चीज़ें मिलती हैं। अब जब यहाँ पर थोड़ा सा चेंजिंग हुई, यानी कि थोड़ा सा उसको सही करा गया। अब यहाँ पर ना 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ पहुँचे, उन्होंने केदारनाथ के दर्शन किए और उसके बाद उन्होंने उसको सही करवाने की और उसको दोबारा से संवारने की घोषणा की।
इसमें घोषणा करने के बाद से इसमें क्या परिवर्तन हो रहे हैं, आप लोग देखेंगे तो धाम को दोबारा से तोड़ के दोबारा बनाया जा रहा है। वहाँ पे होटल और जो धर्मशालाएँ, जो भी छोटे मोटे टेंट वगैरह उनके लगे हुए थे जो वहाँ पर रहते थे या जो वहाँ पर काम करते थे निवासी वहाँ के, उन सबको टेम्परेरी तौर पर हटा दिया गया। और वहाँ पर उनको जगह तो दी गई है, बना रहे हैं वो भी अपना, लेकिन सरकार ने जो है उसे तोड़ के दोबारा से बनाना शुरू किया। केदारनाथ धाम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट के अंतर्गत केदारनाथ परिसर क्षेत्र के विकास के लिए मास्टर प्लान के तहत समस्त क्षेत्र को छह भागों में बांटा गया। इनमें भव्य मंदिर निर्माण मार्ग, भव्य व पौराणिक स्वरूप मार्ग और इसी भी तरह के इन्होंने मॉडल और डिज़ाइन लेकर इस कार्य को पूरा कराने का वो किया है। और आप लोग जानते होंगे यहाँ पर एक ओम को भी लगाया गया है इसी के तहत केदारनाथ घाटी में सौंदर्यकरण के लिए एक ओम टांगा गया है। केदारनाथ मंदिर के पीछे आपदा की भेंट चढ़ी आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि स्थल है, उसका भी पुनर्निर्माण हो रहा है। हो क्या गया, काफ़ी हद तक पूरा हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर खुद आकर इस मूर्ति का लोकार्पण करके गए थे। इतना ही नहीं, आदि गुरु शंकराचार्य की मूर्ति आप सब लोगों को काफ़ी प्रभावित करेगी। का, काले रंग की महत्वपूर्ण पत्थर से बनी ये मूर्ति केदारनाथ मंदिर की भव्यता को और ज़्यादा भव्य बनाएगी। कुछ जो काम सरकार ने किए हैं, केदारनाथ की सुरक्षा के लिए तीन लेयर वाली सुरक्षा दीवार का निर्माण करवाया है। केदारनाथ में दो हेलीपैड बनाए गए हैं। सरस्वती और अलकनंदा नदी में संगम घाटों का निर्माण, रामबाड़ा से केदारनाथ के लिए नए रास्ते का निर्माण, केदारनाथ मंदिर परिसर का विस्तार, संगम से मंदिर को 50 फीट चौड़ा बनाया बनाया जाएगा या बनाया गया है। लिंचोली को नए पड़ाव के रूप में लाया गया है। यात्रियों को बारिश और बर्फबारी से बचाने के लिए टीन के शेडों का निर्माण कराया गया है। केदारनाथ आपदा का सिलसिला 17 जून की सुबह तक जारी रहा था। 13 जून से ही चालू हुआ था, जिसमें कि 16 जून को जाकर लोगों को पता चला था कि केदारनाथ में कितनी बुरी आपदा आई है और लोग कितने बुरी तरह से वहाँ मर रहे हैं, बह गए हैं, दब गए हैं और पत्थरों के नीचे दबे पड़े हैं। ये भी कई दिन बाद लोगों को पता चला था। मंदिर के आसपास दुकानों में पानी, मलबा, रेत, मिट्टी भर गया था। जब ये पानी कम हुआ तो चारों तरफ शव ही शव नजर आ रहे थे वहाँ पर। और मंदिर के पीछे अचानक से ही एक बहुत बड़ी विशालकाय पत्थर की शिला आकर रुक गई थी, पत्थर जिसे कह सकते हैं आप, जिसने बाबा केदारनाथ के मंदिर को इस तबाही से बचा लिया था। ये इत्तेफाक था या भगवान का ही कोई चमत्कार था। इस पत्थर को भीमशिला का नाम दिया गया है। बात करते हैं आपसे ओम की, तो जो ओम लगाया गया है वहाँ, वह साठ कुंटल का है।
और इसको बड़ोदरा से तैयार करा के और ये मंगाया गया है। कहाँ? केदारनाथ धाम में। मंदिर से 300 किलो 300 मीटर की दूरी पर। 300 मीटर भगवान से आगे ओम को लगाया गया है। ओम को बनाने में देखिए 22 से 24 लोगों ने काम किया था। जर्मनी से आयात किया गया था इसका मटेरियल। और इसकी कीमत की हम बात ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि इसको लगाने का सिर्फ़ एक ही उद्देश्य था, ये प्रधानमंत्री मोदी का दिमाग का आइडिया था। उन्होंने सोचा था कि यहाँ भगवान शिव का ओम लगाना चाहिए हम लोगों को तो इस ओम की स्थापना की गई है। आप सोच रहे हैं इसमें कितना वज़न था और ये साठ कुंटल का वजनी ओम वहाँ पर स्थापित करने की क्या ज़रूरत थी, जहाँ पर आप खुद कहते हैं कि वहाँ के पहाड़ दरकते हैं, वज़न सहने के लिए नहीं है, फिर भी आपने वहाँ पर इतना वज़न लगा दिया। केदारनाथ में नवनिर्माण के बाद गंगोत्री, यमुनोत्री और बद्रीनाथ की जो घाटियाँ हैं, ये सब संकट में हैं। पर्यावरणविद बता रहे हैं कि धरती का तापमान बढ़ने से ग्लेशियर पिघल रहे हैं, यानी बर्फ़ पिघल रही है, और चोराबारी जैसी हिमनद, यानी बर्फ़ से भरी हुई झीलों का निर्माण हो रहा है।
इन
पहाड़ों को और इन जो हमारे धार्मिक स्थल हैं, इन सबको बचाने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। जिस तरह से लोग वहाँ जाके रील बनाते हैं, वीडियो बनाते हैं, बाजे ले जाते हैं और वहाँ नाचते गाते हैं, ये सब बंद होना चाहिए और विकास की नई परियोजनाएँ शुरू होनी चाहिए। यहाँ पर सड़क बननी चाहिए जो ढंग की बने और इस तरह से हो कि कभी भी इमरजेंसी हो तो दूसरा रास्ता भी हो। पहाड़ों की बेतरतीब तोड़फोड़ नहीं होनी चाहिए। पर्यटकों की संख्या देखिए हर साल बढ़ती जा रही है, उसी हिसाब से सरकार को तैयारी भी करनी चाहिए। ज़रूरत है देखिए बेहिसाब, ये बेहिसाब जो काम हो रहे हैं उनको रोकना। जिस तरीके से जोशीमठ में भूधसाव हुआ है, बेलगाम कंपनी और ठेकेदारों ने एक रास्ता पकड़ लिया है, उसे रोकने की कोशिश होनी चाहिए।
बेलगाम
जोशीमठ के पास ही ऋषिगंगा नदी की बाढ़ से एनटीपीसी की बाँध में करीब 200 लोगों की मौत हो गई थी, ये तो आप सब लोग जानते ही होंगे। मोदी सरकार ने खुद ये स्वीकार किया था एक शपथ पत्र में कि केदारनाथ आपदा को बढ़ाने में बांधों की भी मुख्य भूमिका रही थी, फिर भी राज्य बड़े बड़े बांधों पर काम कर रहा है। केदारनाथ में नवनिर्माण के बाद गंगोत्री, यमुनोत्री और बद्रीनाथ घाटियाँ बहुत ज़्यादा संकट में हैं। और इसका देखिए मेन कारण जलवायु परिवर्तन है, लेकिन हम चाहें तो इन हम चाहें तो इसको रोक भी सकते हैं और इसमें अहम भूमिका भी निभा सकते हैं और इसके लिए हम सबको कोशिश करनी चाहिए।
तो ये वीडियो मैंने इतनी बड़ी इसीलिए बनाई है ताकि मैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दे शेयर करके आप लोगों को बता सकूँ और ये बता सकूँ कि देखिए, केदारनाथ धाम को बचाने के लिए हम सबको प्रयास करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरह से कहा जा रहा है कि बद्रीनाथ धाम विलुप्त हो जाएगा नर नारायण पर्वत के मिलने के बाद और केदारनाथ भी इसी तरह से गायब हो जाए। अगर अपनी धरोहर को बचाना है तो उसके लिए प्रयास भी करना होगा और वो हम सबको और आपको मिलकर करना होगा। इस वीडियो का उद्देश्य केवल यही है कि आप लोग भी समझें इस बात को और समझाने के लिए छोटे मोटे जो आंदोलन लोग करते हैं और कहते हैं, वो रिक्वेस्ट आप सब लोग भी करें। और देखिए, सबसे ज़्यादा हम लोगों को ये कोशिश करनी चाहिए कि हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। देश की 40 करोड़ आबादी हिमालय से निकलने वाली नदियों पर निर्भर है। यदि जंगल ही नहीं रहेंगे तो जल वाले क्षेत्र मिट जाएँगे और हमारी नदियाँ नहीं रहेंगी। ऐसे में अकाल और सूखे का देखिए खतरा बढ़ जाएगा, क्योंकि ज़मीन के नीचे का जल स्तर भी नदियों और जंगलों की समृद्धि पर निर्भर होता है। तो इसलिए अगर आप लोग चाहें तो इसमें अपना योगदान दे सकते हैं, पेड़ लगा सकते हैं। पेड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लगाइए और कहीं भी कोई पेड़ काटते हैं लोग, उनसे मना करिए, उनसे रिक्वेस्ट करिए इस काम के लिए कि वो पेड़ वगैरह ना काटें, पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाएँ। ये देखिए, सरकार को भी इसमें योगदान देना चाहिए। उसे ये तरह तरह के जो वो वहाँ पर निर्माण कर रही है, उन सब पर रोक लगानी चाहिए। बेतरतीब निर्माण कार्य नहीं कराना चाहिए, जिसका कोई यूज़ नहीं, ऐसी चीज़ों को वहाँ पर नहीं रखना चाहिए। और ये सब विचार जो मैंने आप लोगों को बताए, ये मेरे अपने हैं, निजी हैं। आप लोगों से कहने का मतलब सिर्फ यही है कि आप लोग भी ध्यान दीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि हम जिस चीज़ को आज खुद देखने जा रहे हैं, कल को अपने बच्चों को बताएँ कि ये सब हमारी गलतियों की वजह से विलुप्त हो गया है। केदारनाथ हमारी आस्था का प्रतीक है, प्लीज़ इसे बचाने में आप सब लोग भी मदद करें। आप लोग इसके बारे में विस्तृत तौर पर जानना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि ये सब कैसे हुआ और किस तरह से हुआ, कौन लोग थे इसके जिम्मेदार और कौन नहीं है, तो इस बारे में आप एम एस ब्लॉगर की दो वीडियो हैं, आप लोग उनके चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उन्हीं की वीडियो देखने के बाद मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि मेरा जी नहीं माना, मैं चाहती थी कि आप लोग इस पर ध्यान दें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो में बस इतना ही। कभी-कभी कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जो हमारे ब्लॉग से, वीडियो से अलग होते हैं, लेकिन हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम लोगों को उसके बारे में जागरूक करें और ये इसी उद्देश्य से बनाई गई वीडियो है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।